देश में ऐसे नेताओं की कमी नहीं है जो पूरी जिंदगी कोशिशें करने के बावजूद ग्राम पंचायत के चुनाव तक नहीं जीत पाए। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने ग्राम पंचायत से लेकर देश की सबसे बड़ी पंचायत यानी संसद तक का सफर तय किया है। इन माननीयों की सूची में कुछ विशिष्ट लोग भी होते हैं। विशिष्ट कैसे, तो चलिए इसके बारे में बताते हैं और ये भी बताएंगे कि ऐसे विशिष्ट लोग कौन-कौन हैं। देश की संसदीय और विधायी व्यवस्था में सरकारें दो स्तर पर बनती हैं, एक केंद्रीय स्तर पर और दूसरी राज्य स्तर पर। केंद्रीय स्तर पर संसद के दो सदन होते हैं, loksabha और rajyasabha। राज्य स्तर पर विधानसभा होती है। कुछ राज्यों में विधानसभा के साथ-साथ विधान परिषद भी है। जो व्यक्ति अपने जीवन काल में चारों सदन loksabha, rajyasabha, विधानसभा और विधान परिषद का सदस्य रहा हो, उसे विशिष्ट ना कहें तो क्या कहें। इस समय हम ये सब बातें क्यों कर रहे हैं, इसलिए कि Bihar के उप मुख्यमंत्री रहे भाजपा नेता सुशील कुमार मोदी ने राज्यसभा उपचुनाव के लिए नामांकन दाखिल किया है। राज्यसभा की ये सीट केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान के निधन से खाली हुई है। विधानसभा के अंकगणित को देखते हुए सुशील मोदी की ये जीत लगभग तय मानी जा रही है। अगर वो राज्यसभा पहुंचने में कामयाब होते हैं तो वो उन विशिष्ट लोगों के क्लब में शामिल हो जाएंगे जो loksabha, rajyasabha, विधानसभा और विधान परिषद चारों के सदस्य रह चुके हैं। सुशील मोदी के सियासी सफर की शुरुआत पटना यूनिवर्सिटी से हुई थी। यहां 1973 में वो छात्र संघ के महामंत्री चुने गए थे। उसी साल Lalu प्रसाद यादव पटना यूनिवर्सिटी छात्र संघ के अध्यक्ष बने थे। इसके बाद अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, जेपी आंदोलन और भारतीय जनता पार्टी के साथ सुशील मोदी की राजनीतिक गाड़ी पटरी पर दौड़ती रही। वो पहली बार 1990 में पटना मध्य की विधानसभा सीट से जीतकर विधायक बने। लगातार तीन बार जीते। विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रहे। 2004 में भागलपुर से loksabha चुनाव जीतकर पहली बार loksabha पहुंचे, लेकिन डेढ़ साल बाद नवंबर 2005 में नीतीश कुमार की सरकार में उप मुख्यमंत्री बना दिए गए। इसके बाद उन्होंने loksabha से इस्तीफा दे दिया और Bihar विधान परिषद के सदस्य बन गए। तब से लगातार विधान परिषद के सदस्य हैं। अब राज्यसभा जाने की तैयारी में हैं। यानी तीन घर सुशील मोदी पहले ही देख चुके हैं, अब चौथे घर यानी राज्यसभा में जाने की पूरी तैयारी है। लेकिन सुशील मोदी अकेले ऐसे नेता नहीं हैं, उनसे पहले कुछ और नेता भी चारों सदनों के सदस्य रह चुके हैं। आइए उनके बारे में भी आपको बता देते हैं। पहला नाम है विश्वनाथ प्रताप सिंह। वीपी सिंह देश के प्रधानमंत्री, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों के अलावा केंद्र सरकार में वाणिज्य, वित्त और रक्षा मंत्री रहे थे। उन्नीस सौ उनहत्तर में वो पहली बार उत्तर प्रदेश की सोरांव विधानसभा सीट से चुनाव जीतकर विधायक बने। 1971 में फूलपुर loksabha सीट जीतकर संसद पहुंचे। 1980 में जब उन्हें उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया तब वो विधानमंडल के किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। ऐसे में मुख्यमंत्री बनने के लिए वो पहले विधान परिषद के सदस्य बने और फिर 1981 में तिंदवारी से विधायकी का उपचुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचे। वीपी सिंह उन्नीस में राज्यसभा के लिए चुने गए और केंद्रीय मंत्रिमंडल का हिस्सा बने। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में अमिताभ बच्चन के इस्तीफे से खाली हुई इलाहाबाद loksabha सीट से उपचुनाव जीते। उन्नीस सौ नवासी और उन्नीस सौ इक्यानवे का loksabha चुनाव उन्होंने फतेहपुर से जीता और देश के प्रधानमंत्री बने। राष्ट्रीय राजनीति में वीपी सिंह के दो प्रयोग, बोफोर्स और मंडल ने सियासत को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। दूसरा नाम है नारायण दत्त तिवारी। एनडी तिवारी तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, एक बार उत्तराखंड के सीएम की कुर्सी पर भी बैठे। आंध्र प्रदेश के राज्यपाल की गद्दी संभाली। इसके अलावा योजना आयोग के उपाध्यक्ष, देश के वित्त और विदेश मंत्री के रूप में भी काम किया था। तिवारी पहली बार विधायक बने थे उन्नीस सौ बावन में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी के टिकट पर नैनीताल से। उसके बाद 60 के दशक में कांग्रेस में शामिल हो गए। 70 के दशक में मुख्यमंत्री बने। 1980 में कांग्रेस के टिकट पर नैनीताल loksabha सीट से जीतकर संसद पहुंचे, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में जब उन्हें दूसरी बार मुख्यमंत्री बनाया गया तब वो विधानमंडल के किसी सदन के सदस्य नहीं थे, इसलिए विधान परिषद से निर्वाचित हुए। उन्नीस सौ पिचासी में जब उनकी केंद्र में वापसी हुई तब भी वो संसद के किसी सदन के सदस्य नहीं थे। उस समय राजीव गांधी उन्हें राज्यसभा के रास्ते दिल्ली लेकर आए। उन्नीस सौ अट्ठासी में जब उन्हें तीसरी बार उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया तब भी वो विधानमंडल के सदस्य नहीं थे। इस दफा भी उन्हें विधान परिषद के रास्ते ही विधानमंडल में एंट्री करनी पड़ी। उन्नीस सौ इक्यानवे के loksabha चुनाव में नारायण दत्त तिवारी अपने राजनीतिक जीवन की सबसे बड़ी बाजी हार गए। नैनीताल की loksabha सीट गंवा बैठे। वो दौर था जब बीच चुनाव में ही कांग्रेस अध्यक्ष राजीव गांधी की हत्या हो गई थी। उससे कांग्रेस के लिए सहानुभूति लहर पैदा हुई। तिवारी को कांग्रेस की ओर से प्रधानमंत्री पद का सबसे बड़ा दावेदार बताया जा रहा था, लेकिन इधर तिवारी चुनाव हारे, उधर पीवी नरसिंह राव की लॉटरी लग गई और वो प्रधानमंत्री बन गए। तीसरा नाम है शंकर राव चौहान का। शंकर राव चौहान दो बार महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रहे, देश के वित्त मंत्री और गृह मंत्री रहे। भारत के सबसे लंबे समय तक गृह मंत्री रहने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम है। चौहान पहली बार उन्नीस सौ चौरासी से छियासी तक और दूसरी बार उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे तक होम मिनिस्टर रहे थे। अयोध्या में बाबरी ढांचा उनके गृह मंत्री रहते ही गिराया गया था। शंकरराव चौहान पहली बार उन्नीस सौ छप्पन में बंबई विधान परिषद के सदस्य बने थे। उस वक्त बंबई एक राज्य हुआ करता था और उसमें मौजूदा महाराष्ट्र और गुजरात के अधिकांश इलाके शामिल थे। उसके बाद 1960 में चौहान भाकुर सीट से चुनाव जीतकर पहली बार महाराष्ट्र विधानसभा पहुंचे। 1980 में नांदेड़ से loksabha चुनाव जीतकर पहली बार संसद पहुंचे। 1988 में पहली बार राज्यसभा सांसद चुने गए। उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे के दौरान गृह मंत्री के साथ साथ राज्यसभा में सदन के नेता भी रहे। चौथा नाम है Rajnath सिंह का। Rajnath सिंह अभी देश के रक्षा मंत्री हैं। इससे पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री के अलावा भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और देश के गृह मंत्री रहे हैं। Rajnath 1977 में पहली बार उत्तर प्रदेश की मिर्जापुर विधानसभा सीट से जनता पार्टी के विधायक बने थे। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब कल्याण सिंह सरकार में उन्हें शिक्षा मंत्री बनाया गया तब वो विधान परिषद में थे। उनके शिक्षा मंत्री रहने के दौरान ही उत्तर प्रदेश में परीक्षाओं में नकल विरोधी अध्यादेश लाया गया था। Rajnath उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार भाजपा के टिकट पर राज्यसभा पहुंचे। वर्ष 2000 में उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनने के लिए वो हैदरगढ़ विधानसभा सीट से उपचुनाव जीतकर विधानमंडल पहुंचे। 2009 में पहली बार गाजियाबाद से loksabha का चुनाव जीता। इस समय लखनऊ से loksabha के सदस्य हैं। पांचवा नाम है कलराज मिश्र का। कलराज मिश्र इस समय राजस्थान के राज्यपाल हैं। इसके पहले वो राज्य सरकार और केंद्र सरकार में मंत्री के अलावा उत्तर प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष भी रहे हैं। कलराज को उन्नीस सौ अठहत्तर में पहली बार जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में राज्यसभा भेजा था। उन्नीस सौ छियासी में पहली बार भाजपा से विधान पार्षद यानी विधान परिषद के सदस्य बने। 2012 में पहली बार लखनऊ ईस्ट विधानसभा चुनाव जीतकर विधायक बने। loksabha का पहला चुनाव कलराज ने 2014 में जीता उत्तर प्रदेश के देवरिया से। इस तरह कलराज मिश्रा भी चारों सदनों के सदस्य रहे हैं। छठा नाम है Lalu प्रसाद यादव का। सुशील कुमार मोदी की तरह Lalu यादव भी पटना यूनिवर्सिटी स्टूडेंट पॉलिटिक्स और जेपी आंदोलन की उपज हैं। 1977 के loksabha चुनाव में Lalu भारतीय लोकदल के टिकट पर छपरा loksabha सीट से चुनाव जीतकर पहली बार सांसद बने थे। 1980 में लोकदल के टिकट पर सोनपुर से विधानसभा गए। 1990 में मुख्यमंत्री बनने के बाद वो Bihar विधान परिषद के रास्ते विधानमंडल पहुंचे। वर्ष 2000 में Lalu यादव पहली बार Bihar से राज्यसभा के सदस्य चुने गए। सातवां नाम है Mayawati का। Mayawati चार बार उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री रही हैं। वो पहली बार उन्नीस सौ पचानवे में मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठी थी, लेकिन इससे पहले उन्नीस सौ नवासी में ही वो उत्तर प्रदेश की बिजनौर loksabha सीट से बहुजन समाज पार्टी की सांसद निर्वाचित हो चुकी थी। इतना ही नहीं, उन्नीस सौ चौरानवे में बसपा के टिकट पर ही उत्तर प्रदेश से राज्यसभा भी जा चुकी थी। उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार बिलसी विधानसभा सीट से उत्तर प्रदेश विधानसभा के लिए चुनी गई। 2007 में जब Mayawati चौथी बार यूपी की सीएम बनी, तब वो उत्तर प्रदेश विधानमंडल के किसी भी सदन की सदस्य नहीं थी और इस दफा उन्होंने विधान परिषद का रास्ता अख्तियार किया और विधानमंडल पहुंची। आठवां और आखिरी नाम है नागमणि का। नागमणि Bihar में शोषित दल के नेता रहे, पूर्व मंत्री जगदेव प्रसाद के बेटे हैं। उन्नीस सौ सत्तर में पहली बार कुर्था विधानसभा सीट से चुनाव जीतकर विधायक बने थे। उन्नीस सौ चौरानवे में जनता दल के टिकट पर राज्यसभा पहुंचे। उन्नीस सौ निन्यानवे में Bihar की चतरा, अब झारखंड में पड़ती है, loksabha सीट से राजद के टिकट पर चुनाव जीतने के बाद सांसद बने, लेकिन जल्द ही राजद छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए और अटल बिहारी वाजपेयी की तब की सरकार में राज्य मंत्री बने। 2005 में जब विधानसभा चुनाव हो रहा था तब नागमणि जनता दल यूनाइटेड जदयू में शामिल हो गए। उनकी पत्नी जदयू के टिकट पर कुर्था से विधायक बन गई, जबकि खुद नागमणि विधान पार्षद बने। इस तरह चारों सदनों का सदस्य रहने वालों की लिस्ट में नागमणि भी शामिल हुए। आपके लिए जानकारी लाए थे हमारे साथी अभिषेक। देखते रहिए The Lallantop.